प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने YouTube channel subject study के इस लेटेस्ट वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। जो बच्चे नए हैं इस चैनल पर, वे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। और आप जानते हैं दोस्तों, हमारे इस चैनल पे बोर्ड एग्जाम की सॉल्यूशन कॉपी अपलोड की जा रही है प्रीवियस ईयर की। तो जो बच्चे नहीं जानते हैं वो हमारे इस चैनल पेज पे जाके देख सकते हैं। अगर हमारे इस पूरे चैप्टर वाइज नोट्स को तैयार कर लेते हैं तो एग्जाम में बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। नंबर 90 प्लस फोर के आओगे दोस्तों। दूसरी चीज़, आपकी डिमांड पर मॉडल पेपर सॉल्यूशन जारी किया गया है 2023 के लिए, ठीक है। बहुत ही कम कॉस्ट है इसकी। हर सब्जेक्ट के 10 सेट मिलेंगे, चाहे वो क्लास टेंथ के बच्चे हों चाहे ट्वेल्थ के बच्चे हों, तीस रुपये में मिलेंगे। इसे प्रैक्टिस करने से एग्जाम में 80 प्लस आपको नंबर मिलेंगे। कितने दोस्तों? 80 प्लस परसेंट आपको नंबर मिल जाएंगे। ठीक, कैसे क्या करना है देखिए, प्रीवियस ईयर पेपर, चाहे वो हिंदी का हो चाहे इंग्लिश का हो, चाहे एक सब्जेक्ट लोगे तो 10 सेट मिलेगा। हिंदी की केवल 7 मिल, मिले, ध्यान देना, क्लास टेंथ के बच्चों को 7 सेट मिलेगा, क्लास ट्वेल्थ के बच्चों को 10 सेट मिलेगा। एक सब्जेक्ट तीस रुपये में मिलेगा। अगर आपको सारे सब्जेक्ट परचेज करने हैं तो डेढ़ सौ के स्थान पे कट करके आपको मात्र एक सौ एक रुपये देने पड़ेंगे। इसी नंबर पे पेटीएम या गूगल पे के द्वारा पेमेंट करने के बाद हमारे इसी व्हाट्सएप नंबर पर स्क्रीनशॉट भेजेंगे और सभी सब्जेक्टों का नाम नीचे लिखेंगे तो हम आपको पीडीएफ के माध्यम से, याद रखना वीडियो के माध्यम से नहीं मिलेगा, पीडीएफ के माध्यम से पूरा कोर्स आपके व्हाट्सएप पर भेजा जाएगा, ठीक है। बाकी दोस्तों ये जो मटेरियल हम यहाँ बता रहे हैं इसका पीडीएफ अगर आप लेना चाहते हैं, इसका पीडीएफ ध्यान देना फ्री ऑफ कॉस्ट है। इसका पीडीएफ आपको हमारे subject study, subject study Telegram channel पर जाके, टेलीग्राम चैनल पे जाके वहाँ पे इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए महादेवी वर्मा का जो जीवन परिचय है दोस्तों, ये बहुत ही तगड़ा जीवन परिचय है। एग्जाम में तो आना निश्चित है, ये गारंटेड क्वेश्चन है कि एग्जाम में आएगा ही आएगा, ठीक है। महादेवी वर्मा, आप जानते हैं महादेवी वर्मा का जन्म सन 1907 ईस्वी को उत्तर प्रदेश राज्य के फर्रुखाबाद, कहाँ पे दोस्तों? फर्रुखाबाद नामक जनपद में हुआ था। कहाँ हुआ था? फर्रुखाबाद नामक जनपद में हुआ था। और इनके पिता का नाम गोविंद प्रसाद, क्या था दोस्तों? गोविंद प्रसाद तथा माता का नाम हेमरानी देवी था। क्या था? माता का नाम हेमरानी देवी था। इनकी माता एक धार्मिक स्वभाव की महिला थी। महादेवी वर्मा की प्रारंभिक शिक्षा इंदौर में, कहाँ हुई थी दोस्तों? प्रारंभिक शिक्षा इंदौर में हुई थी तथा उच्च शिक्षा उच्च शिक्षा प्रयाग में हुई। कहाँ पे? प्रयाग में, यानी इलाहाबाद में हुई दोस्तों। इन्होंने संस्कृत भाषा में M A, master of art M A उत्तीर्ण किया, यानी पास किया। और प्रयाग महिला विद्यापीठ में, प्रयाग महिला विद्यापीठ ये इलाहाबाद में है दोस्तों, प्रधानाचार्य हो गई। क्या हो गई? प्रधानाचार्य हो गई। ठीक, इनका विवाह छोटी आयु में हो गया। इनके पति का नाम रूप नारायण वर्मा था। क्या था दोस्तों? रूप नारायण वर्मा था। कुछ समय तक इन्होंने चांद नामक पत्रिका का संपादन किया। कौन सा पत्रिका? चांद नामक पत्रिका का संपादन किया। कुछ वर्षों तक ये उत्तर प्रदेश विधान परिषद की मनोनीत सदस्य थी। इन्होंने नारी स्वतंत्रता के लिए सदैव संघर्ष किया। उनके अधिकारों की रक्षा के लिए नारियों का शिक्षित होना आवश्यक बताया। ठीक है, इनकी साहित्य सेवाओं के लिए राष्ट्रपति ने इन्हें पद्म भूषण अलंकार से सम्मानित किया। ठीक है, आगे देखिए इन्होंने क्या करा दोस्तों। इन्होंने ये करा था कि इनकी मृत्यु, जरा ध्यान देना, इनकी मृत्यु उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में हुई थी। ठीक, इन्होंने रचनाएं क्या की थी? तो रचनाएं में अतीत के चलचित्र की रचना की, निहार की रचना की, रश्मि की रचना की, नीरजा की रचना की, ठीक, सांध्य गीत की रचना की, दीपशिखा की रचना की। ठीक, स्मरण एवं लेखा चित्र, स्मृति की रेखाएं। अब देखिए, अब देखिए जरा, जन्म 1907 ईस्वी में फर्रुखाबाद में इनका हुआ था। पिता गोविंद प्रसाद था, माता हेम रानी देवी थी, पति रूप नारायण वर्मा थे। मृत्यु उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में हुई, उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में हुई थी इनकी। तो इस तरीके से शॉर्ट में लिखने के बाद आप लॉन्ग में लिख सकते हो। ठीक, ये शॉर्ट में है, पहले शॉर्ट में लिखने के बाद पूरा लॉन्ग में आप लिख सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ हम विदा होना चाहेंगे और अगले वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। जिन बच्चों को हमारे कोर्स को परचेज करना है वो इस नंबर से संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, और इस कोर्स को परचेज करने से आपका 80 प्लस नंबर, 85 नंबर, 85% नंबर जरूर आपको मिलेगा।